सब्सक्राइब करें the speed study channel को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आपका परि, अपने परिवार the speed study पर एक बार फिर से स्वागत है। और हम लोग जो है उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। और रीजनिंग में हमने कहा दोस्तों कि हमने बहुत सारी क्लासेस पढ़ ली है। आप अगर नहीं देखे हैं तो मैराथन क्लास जरूर देख लीजिएगा, बाकी तो आपको फिर से मिल ही रही है। तो आज हम लोग जो है दोस्तों रैंकिंग पढ़ रहे थे। रैंकिंग में कुछ हमने कल डिस्कस किया था। क्या डिस्कस किया था, आइए एक बार उस पर नजर डालते हैं। कल हमने दोस्तों देखा था कि जो है जो आपका अगर टोटल नंबर दिया रहेगा और लेफ्ट टू राइट दिया रहेगा तो कैसे करेंगे। फिर हमने देखा था दोस्तों बीच में अगर लोगों की संख्या निकालनी रहेगी तब कैसे निकालेंगे। तो एक बार जल्दी से जय हिंद लिखिए सब लोग और कमेंट में आइए, मैं देखता हूं कि कौन कौन से बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे साथ। एक बार जल्दी से कमेंट में आइए दोस्तों, एक बार जल्दी से कमेंट में आइए, देखता हूं कौन से बच्चे जुड़ गए हैं। हेलो आशीष, पंकज, ईशान, आप सभी का स्वागत है दोस्तों। एक बार जल्दी से कमेंट में आइए। नितिन, आकृति, ईशान, नरेश, एक बार सब लोग कमेंट में आ जाइए दोस्तों, एक बार सब लोग कमेंट में आ जाइए। जयपाल, नीरज, स्वराज, किशन, अनिल, सभी लोग एक बार कमेंट में आइए दोस्तों, एक बार कमेंट में आइए। जयपाल, नीतीश, ईशान, चलिए चलिए तो दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए हमने अभी तक जो पढ़ा दोस्तों, अभी तक हमने पढ़ा कि अगर आपको टोटल नंबर दिया रहे, हम लोग दोस्तों क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग रैंकिंग पढ़ रहे हैं। रैंकिंग में दोस्तों अभी तक हमने देखा कि अगर हमको टोटल नंबर दिया गया रहे या फिर दोस्तों अगर हमको लेफ्ट से दिया गया रहे और राइट से दिया गया रहे, कह दिया जाए टोटल कितने लोग हैं दोस्तों, तो टोटल बराबर होता है left plus right minus one. एक तो हमने ये देखा दोस्तों, एक हमने देखा कि टोटल बराबर upper plus lower minus one, एक ये देखा दोस्तों, ठीक। तो उसके बाद दोस्तों यहीं से हमने निकाला कि अगर मान लीजिए टोटल आपको दे दिया जाए और लेफ्ट से निकालना रहे तो टोटल में एक बढ़ा करके राइट घटा दीजिए तो आ जाएगा। फिर हमने देखा दोस्तों बीच में बीच में कितने व्यक्ति होंगे, तो उसके लिए हमने देखा दोस्तों बीच की संख्या बराबर, यानी कि बीच में व्यक्तियों की संख्या, बीच में व्यक्तियों की बीच में व्यक्तियों की संख्या बराबर हमने देखा दोस्तों कि अगर आपका लेफ्ट प्लस राइट का मान टोटल से कम रहेगा तो जो बीच में व्यक्तियों की संख्या रहेगी दोस्तों वो total minus left plus right हो जाएगी। ये हमने देखा। फिर हमने देखा दोस्तों कि बीच में व्यक्तियों की संख्या कब, जब लेफ्ट प्लस राइट का मान टोटल से ज्यादा रहेगा दोस्तों, तब बीच में व्यक्तियों की संख्या हो जाएगी left plus right minus total दोस्तों और माइनस टू। कल हमने शायद यहां पर दोस्तों माइनस वन दिखा दिया था, तो उसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा। Left plus right minus total minus two रहेगा ये, left plus right left plus right minus total minus two रहेगा ये। कब? जब लेफ्ट प्लस राइट का मान जो है टोटल से क्या हो, बड़ा हो। तो कल हमने दोस्तों ये दो टाइप देखा था। हमने कहा कि आपको तीन टाइप टोटल पढ़ना है, तो दो टाइप ये था। आज हम तीसरा टाइप देखेंगे, उसके बाद हम इस पर सवाल देखेंगे जो कि आपका ये है। तीसरा टाइप है दोस्तों, जैसे पंक्ति में कुल अधिकतम संख्या और न्यूनतम संख्या ज्ञात करना। क्या है अगला टाइप, सुनिएगा। पंक्ति में पंक्ति में कुल अधिकतम व न्यूनतम संख्या ज्ञात करना। जी हाँ दोस्तों, तीसरा और आखिरी टाइप यही है दोस्तों। हमने कहा कि तीन टाइप आपके सिलेबस में है और ये तीनों टाइप आज खत्म हो जाएगा। उसके बाद आप रैंकिंग का कोई भी चैप्टर उठाइएगा दोस्तों, जो आपके सिलेबस में हो, जो आपकी बुक हो, आपके पास प्रैक्टिस बुक हो, जो भी बुक हो। देखिए अगर अभी तक आप लोग प्रैक्टिस बुक नहीं लिए हैं तो उसको ले लीजिए। विवेक जी ने उस पर डाला भी है, लिंक डाली है और अमेजन की जो आपके किताब की जो लिंक है वो डाल दी गई है। आप वहां से अगर परचेज कर लेते हैं तो आपको कुछ ऑफ भी मिल जाएगा दोस्तों, छूट भी मिल जाएगी। ठीक, तो आप जो है जो भी बुक नहीं खरीदा है दोस्तों, बुक जरूर खरीद लीजिए, प्रैक्टिस सेट, और प्रैक्टिस करिए, देखिए कि आपको समस्या कहां पर आ रही है दोस्तों। ठीक, तो सभी लोग जितने भी बच्चे हैं दोस्तों, सभी लोग बुक जरूर खरीद लें, प्रैक्टिस बुक। आपके टेलीग्राम चैनल पर भी, आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर भी लिंक दी गई है, और अगर जिसको ना मिली हो तो वो विवेक ओझा जी से संपर्क करिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप पर संपर्क करिएगा। विवेक ओझा जी का नंबर उसमें लिखा हुआ है, देखिए the speed study लोगो दो उस पर लगा है, तो एक तो हमारा है और एक विवेक ओझा जी का है। ठीक, तो दोनों जो है विवेक ओझा जी को आप जब करेंगे तो वो आपको बुक की लिंक दे देंगे the speed study की, तो उससे आपको कुछ छूट मिल जाएगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आखिर कि अगर हमको अधिकतम या न्यूनतम संख्या ज्ञात करना रहे तो कैसे, आखिर ये अधिकतम और न्यूनतम होता कैसे है। तो हमने बताया था दोस्तों कि जैसे अगर व्यक्ति यहां पर बैठा है, ए यहां पर है, मान लीजिए यही पंक्ति है आपका, ए यहां पर है और बी यहां पर है, यही है दोस्तों, और ए और बी के बीच में कुछ लोग बैठे हैं, तो कह दिया जाए कि पंक्ति में कितने लोग हैं तब तो हो गया, ये तो अधिकतम की स्थिति हो गई। या फिर दोस्तों एक स्थिति ये हो सकती है, ए यहां पर है या फिर दोस्तों बी यहां पर है और ए आपका यहां पर है, तो ये आपकी हो गई न्यूनतम की स्थिति। मतलब जब ये बी आपका इधर आ जाए तो आपकी न्यूनतम स्थिति बनती है, और जब ये बीच में रहे अर्थात दोनों के बीच में गैप रहे दोस्तों तो आपका अधिकतम स्थिति बनती है। ऐसा कैसे होता है मैं बताऊंगा दोस्तों, अभी बता रहा हूं भाई। इसमें हमने कहा था जैसे लेफ्ट से फाइव हो, राइट से फोर हो, तो इसकी संख्या बीच में क्या हो जाएगी दोस्तों, पांच प्लस चार यानी पांच प्लस चार नौ। अगर मैं कह दिया कि टोटल बारह लोग हैं तो यहां पर बारह हो रहा है दोस्तों, यहां पर नौ हो रहा है, तो बीच में कितने लोग बैठेंगे दोस्तों, तो बीच में बैठेंगे बारह माइनस नौ यानी कि नौ तीन बारह, बीच में तीन लोग बैठेंगे। आप इसके पीछे मत जाइएगा कि यहाँ जो मैं लाइन खींचा हूँ, लाइन को टोटल करेंगे तो इसमें ज़्यादा आ जाएगा, मैं बारह केवल बता रहा हूँ। तो मैं केवल एक बता रहा हूं कि इसी तरह होता है दोस्तों। उसके बाद जब न्यूनतम के लिए कहेगा तो न्यूनतम के लिए जो है माइनस हो जाता है। तो चलिए आइए हम चर्चा करते हैं, तब समझ में आएगा, परेशान मत होइएगा दोस्तों। एक बार आप सब लोग शेयर कर दीजिए, एक बार शेयर कर दीजिए दोस्तों, और एक बार लाइक कर दीजिए। नरेश, विष्णु, अनिल, पंकज, एक बार सभी लोग लाइक करिए दोस्तों और एक बार सभी लोग शेयर करिए। देखिए दोस्तों कुछ नहीं करना, मैक्सिमम टोटल, मैक्सिमम टोटल मतलब अधिकतम व्यक्तियों की संख्या, मैक्सिमम टोटल मतलब अधिकतम व्यक्तियों की संख्या बराबर। हमने अभी अभी कहा दोस्तों कि जब आपको अधिकतम व्यक्तियों की संख्या निकालनी रहेगी तो जो आपका लेफ्ट प्लस राइट है दोस्तों, लेफ्ट प्लस राइट है, लेफ्ट प्लस राइट है, उसी में बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या जोड़ दीजिए। लेफ्ट प्लस राइट में दोस्तों बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या जोड़ दीजिए। अभी अभी हमने चित्र बनाया था, अभी अभी हमने चित्र बनाया था, उसमें यहां पर ए लिखा था, फिर यहां पर बी लिखा था दोस्तों, बीच में कुछ व्यक्ति थे। तो यहां से ए का कुछ स्थान है, यहां से बी का कुछ स्थान है, तो ए और बी में यही बीच में बैठे संख्या को जोड़ दीजिए दोस्तों, तो मैक्सिमम आपको मिल जाएगा। और मिनिमम के लिए क्या है देखिएगा, मिनिमम टोटल के लिए क्या है सुनिएगा दोस्तों, लेफ्ट प्लस राइट में से दोस्तों, लेफ्ट प्लस राइट में से जो लेफ्ट से संख्या है, जो राइट से संख्या है, उसको दोनों आप टोटल कर लीजिए। हाँ मैं देख रहा हूँ आशीष, कमेंट सबका देखता हूँ मैं, आप चूंकि पढ़ाता रहता हूँ तो इसलिए बीच में बोलता नहीं हूँ ताकि डिस्टर्ब ना हो बच्चों को। लेफ्ट की संख्या और राइट की संख्या दोनों जोड़ लीजिए दोस्तों, दोनों में से आप बीच की संख्या घटा दीजिए, बीच की संख्या घटा दीजिए दोस्तों, और माइनस कर दीजिए कितना दोस्तों, माइनस दो कर दीजिए, तो ये आपका मिनिमम संख्या हो जाएगी दोस्तों, ये आपकी मिनिमम संख्या हो जाएगी। किसी को कोई डाउट हो दोस्तों बताइए, किसी को कोई डाउट हो बताइए। अगर ये ना समझ पा रहे हो कि कैसे मिनिमम में दो घट गया दोस्तों, तो जैसे अगर अभी यही रहता, अगर अभी यही रहता दोस्तों, और ए आपका यहाँ है ही और बी आपका अगर यहाँ आ जाता दोस्तों, बी आपका यहाँ आ जाता, तो जब हम इधर से काउंट करते ए को, जब हम इधर से ए को काउंट करते दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए बी एक बार काउंट हो गया ना। फिर दोस्तों जब हम इधर से एक बार बी को काउंट करते तो हमारा ए काउंट हो गया। एक बार तो दोनों काउंट हो गए, एक बार तो दोनों काउंट हो गए। फिर दोस्तों बीच वाली संख्या जब हम जोड़ेंगे तब भी एक काउंट हो जाएगा, अर्थात ए और बी दो बार काउंट हो जाएंगे, इसीलिए माइनस दो कर देते हैं। समझे कि नहीं दोस्तों? केवल आप यही याद रखिए, मैक्सिमम टोटल में लेफ्ट प्लस राइट प्लस बीच वाला रहेगा और मिनिमम टोटल में लेफ्ट प्लस राइट माइनस बीच वाला और माइनस दो रहेगा। जैसे एक प्रश्न लेते हैं तो पूरा क्लियर हो जाएगा दोस्तों, एक प्रश्न लेते हैं तो पूरा क्लियर हो जाएगा। प्रश्न क्या है सुनिएगा दोस्तों, आज आपका सारा प्रश्न स्क्रीन पर लगेगा, लेकिन थोड़ा नियम पहले समझ लीजिए दोस्तों। जैसे लिखा है एक व्यक्ति ए, एक व्यक्ति ए बाएं से दसवें स्थान पर है, एक व्यक्ति ए बाएं से बाएं से दसवें स्थान पर है, एक व्यक्ति ए बाएं से दसवें स्थान पर है और बी दाएं से सातवें स्थान पर है, बी दाएं से सातवें स्थान पर है और और बीच में और बीच में कुल चार व्यक्ति, बीच में कुल चार व्यक्ति हों, बीच में कुल चार व्यक्ति हों तो बीच में कुल चार व्यक्ति हों तो अधिकतम व्यक्तियों की संख्या क्या होगी? अधिकतम व्यक्तियों की संख्या क्या होगी?
या फिर दोस्तों न्यूनतम व्यक्तियों की संख्या क्या होगी। दोस्तों कल हमने जब एक चीज बताया था, हमने कहा दोस्तों कि लेफ्ट प्लस राइट का मान जो है टोटल से अधिक रहेगा, लेफ्ट प्लस राइट का मान टोटल से अधिक रहेगा तो उसमें कौन सा सूत्र लगाएंगे। फिर मैंने बताया था दोस्तों अगर लेफ्ट प्लस राइट का मान टोटल से कम रहेगा दोस्तों तब कौन सा सूत्र लगाएंगे, तो वो हमने दोस्तों कल बताया था। तो उसमें एक बच्चा कमेंट किया था दोस्तों, आ, नाम नहीं याद आ रहा है, शायद आ, शायद विशाल किए थे या फिर आ, किसी ने किया था दोस्तों, किसान किए थे, नीतीश किए थे, इसी में किसी ने किया था। तो दोस्तों सुनिएगा, हमने बताया, उसने कहा, उन्होंने पूछा था दोस्तों कि अगर लेफ्ट प्लस राइट का मान जो है टोटल के बराबर हो जाए तब बीच में कितने लोग होंगे। तो दोस्तों अगर भी कह दूं कि ये लेफ्ट से इतने नंबर पर है और ये राइट से इतने नंबर पर है, तो दोस्तों जब इसका दोनों को घटाने के मान जीरो आ जाएगा तो इसका मतलब इसके बीच में क्या कोई रहेगा क्या? तो बीच में कोई नहीं रहेगा, ठीक। अगर दोनों को घटाने पर दोस्तों या फिर दोनों को देखने पर अगर ये लगे कि लेफ्ट प्लस राइट का मान जो है वो टोटल के मान के बराबर है, अर्थात जब घटा देंगे तो जीरो आ जाएगा, तो जब जीरो आ जाएगा दोस्तों तो इसका मतलब है कि बीच में कोई नहीं रहेगा, ठीक। आपके कोई भी प्रश्न का डाउट रहेगा दोस्तों तो अगले वीडियो में जरूर क्लियर किया जाएगा, क्योंकि पढ़ाते टाइम कमेंट पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ और जब देखता भी हूँ तो कमेंट ऊपर चला गया रहता है वैसे, तो इसलिए जो है दोस्तों कमेंट पर ध्यान नहीं जाता है। लेकिन आप बिल्कुल परेशान नहीं होइए, मैंने कहा कि आप अगर कोई भी प्रश्न पूछेंगे तो आपके प्रश्न का जवाब जरूर मिलेगा दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, यही प्रश्न है आपका स्क्रीन पर लगा हुआ है, सुनिए दोस्तों। अब बाएं से दसवें स्थान पर है, यानी कि लेफ्ट से आपका दसवें नंबर पर है और राइट से आपका सातवें नंबर पर है और बीच में कुल टोटल चार व्यक्ति हैं। तो कह रहा है कि अधिकतम कितने लोग होंगे, तो मैक्सिमम के लिए हमने कहा दोस्तों लेफ्ट कर लीजिए, राइट कर लीजिए और प्लस बीच वाला कर लीजिए, अर्थात अधिकतम में तो कोई दिक्कत नहीं है, दस प्लस सात प्लस चार तो दस चार चौदह, चौदह सात चार ग्यारह, इक्कीस लोग हो जाएंगे बीच में। ये कब है दोस्तों अधिकतम संख्या? हमने कहा कि जैसे अगर दस सात सत्रह करना है तो दस कर दीजिए दोस्तों, फिर सात कर दीजिए दोस्तों और बीच में चार लोग को बैठा दीजिए, ये हो गया आपका कितना अधिकतम संख्या। अब वहीं अगर मिनिमम की बात की जाए दोस्तों, तो मिनिमम की बात अगर की जाए कि इसी में कह देता कि मिनिमम संख्या क्या होगी, तो मिनिमम संख्या के लिए दोस्तों लेफ्ट प्लस राइट कर दीजिए, माइनस बीच वाला कर दीजिए और माइनस दो कर दीजिए। मतलब लेफ्ट प्लस राइट कितना है दोस्तों दस प्लस सात, माइनस बीच में कितना है दोस्तों चार और माइनस दो, तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों चार में से दो गए छह और इसको घटा दीजिए, अर्थात बीच में कितने लोग हो जाएंगे दोस्तों ग्यारह लोग हो जाएंगे। किसी को कोई डाउट हो दोस्तों बताइए, किसी को कोई डाउट हो दोस्तों बताइए। ये आपका दोनों सूत्र है, इसको लिख लीजिएगा दोस्तों।
आपका लिख लीजिएगा। तो चलिए हम लोग दोस्तों चर्चा करते हैं। आज हमने दोस्तों तीनों टाइप बता दिया कि टाइप तीनों कैसे रहते हैं। आइए हम प्रश्न पर कुछ चर्चा करते हैं और ये चैप्टर पूरा क्लियर करते हैं। दोस्तों हमने कहा कि आप केवल बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए, लाइक करते रहिए दोस्तों, सारी चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी। तो एक बार जल्दी से सभी लोग कमेंट करिए, बताइए कि तीनों नियम समझ में आया कि नहीं। एक बार जल्दी से कमेंट करिए दोस्तों, बताइए कि तीनों नियम समझ में आया कि नहीं। और अगर समझ में आ गया हो दोस्तों जय हिंद लिखिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट वाला हाँ देख रहा हूं, लास्ट वाला कोई दिक्कत नहीं है। अभी मैं जब क्वेश्चन लगवा दूंगा तो लास्ट वाला एकदम क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आप लोग बताइएगा और देखता हूं कौन सा बच्चा कितना जल्दी आंसर देता है दोस्तों। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा है दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा है, कह रहा है अड़तीस छात्रों की कक्षा में शौर्य का क्रम ऊपर से अठारहवां है तो उसका क्रम नीचे से क्या होगा। अड़तीस छात्रों की कक्षा में शौर्य का क्रम ऊपर से अठारहवां है तो नीचे से क्या होगा। बताइए दोस्तों, जल्दी बताइए। हमारे प्रश्न पढ़ने तक आपको जवाब दे देना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, हाँ बिल्कुल सही, बहुत सही, सही जवाब दे रहे हैं आप, आ, सही जवाब दे रहे हैं किशन, ईशान, पंकज, विवेक, आप सभी का जवाब सही है दोस्तों, आप सभी का जवाब सही है। अर्थात देखिए अड़तीस छात्रों की कक्षा में हमने कहा टोटल अगर दिया रहे तो उसमें एक बढ़ा दीजिए, अर्थात उनतालीस कर दीजिए, और उसके बाद दूसरा वाला घटा दीजिए, अट्ठारह है दोस्तों तो अट्ठारह घटा दीजिए, एक हो जाएगा और दो हो जाएगा। इसका मतलब नीचे से स्थान कैसा होगा दोस्तों, इक्कीसवां स्थान होगा। ऑप्शन नंबर चार सही है, पहले का पहले का ऑप्शन नंबर चार सही है। दूसरा प्रश्न देखिए दोस्तों, दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है, लिखा है चालीस विद्यार्थियों की कक्षा में राजू का क्रमांक उन्नीसवां है तो बताइए कि ऊपर से उसका क्रमांक क्या होगा। बताइए दोस्तों, कमेंट करिए। चालीस विद्यार्थियों की कक्षा में राजू का क्रमांक उन्नीसवां है तो नीचे से ऊपर से उसका क्रमांक क्या होगा, कमेंट करिए दोस्तों। देखता हूं कौन सा बच्चा जल्दी कमेंट करता है। जगदीश, नीतीश, विवेक, बिल्कुल सही दोस्तों, बिल्कुल सही आप सभी का। यानी कि दोस्तों सुनिएगा, कह रहा है चालीस विद्यार्थियों की कक्षा में हमने कहा दोस्तों जितना रहे उसका एक कर दीजिए ज्यादा, तो इकतालीस हो गया। और कह रहा है कि ऊपर से यानी कि उन्नीसवां, मतलब ऊपर से ज्ञात करना है तो उन्नीस टोटल है दोस्तों, तो उन्नीस घटा दीजिए, यानी कि कितना हो जाएगा नौ दो ग्यारह, तीन में से एक गए दो, यानी कि कितना हो जाएगा ऊपर से बाईसवां स्थान हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा। बताइए दोस्तों कहीं कोई दिक्कत है किसी प्रश्न में? किसी प्रश्न में दोस्तों कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर जो कल मैंने पी डी एफ डाली थी, कल मैंने जो फोटो भेजी थी दोस्तों, अगर आप उसको किए होंगे तो कहीं कोई समस्या नहीं रहेगी। आइए दोस्तों तीसरे प्रश्न पर चलते हैं। तीसरा प्रश्न क्या है देखिएगा, तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर लगा है, बयालीस छात्रों की कक्षा में सुधा का क्रम ऊपर से सोलहवां है तो उसका क्रम अंत से कितना होगा? अंत से कितना होगा? दोस्तों सभी का कमेंट आना चाहिए, याद रखिएगा सभी का कमेंट आना चाहिए, जितने बच्चे देख रहे हैं दोस्तों सभी का कमेंट आना चाहिए, तभी तो लगेगा कि हाँ आप सब सच में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं दोस्तों। तो कमेंट करिए दोस्तों, बताइए क्या होगा इसमें। तीसरे वाले में बताइए दोस्तों क्या होगा। बयालीस छात्रों की कक्षा में सुधा का क्रम ऊपर से सोलहवां है, तो दोस्तों देखिए ऊपर से सोलह दिया गया है और कह रहा है बयालीस छात्र हैं दोस्तों, बयालीस छात्र हैं टोटल। तो हमने कहा क्या कि बयालीस में प्लस एक जोड़ दीजिए यानी कि तैंतालीस हो जाएगा, और तैंतालीस में सोलह घटा दीजिए दोस्तों, तो जब सोलह घटा देंगे तो सात आ जाएगा और तीन में से एक चला जाएगा अर्थात दो आ जाएगा, मतलब सत्ताईसवां आ जाएगा आंसर। आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? सत्ताईसवां स्थान है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही है, ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों। किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत दोस्तों? मजा आ रही कि नहीं बताइए? सारा प्रश्न समझ में आएगा दोस्तों अगर आप कॉन्सेप्ट देखें दोस्तों तो सारा प्रश्न सारा प्रश्न अच्छा लगेगा, सारा प्रश्न समझ में आएगा। और इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है, आप देख लीजिएगा, प्रैक्टिस से उठा लीजिएगा, चाहे जहां देखिएगा आपको पता चलेगा दोस्तों इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। आगे देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार पे। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है सुनिएगा। क्वेश्चन नंबर चार लिखा है दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर लगा है क्वेश्चन नंबर चार, कह रहा है किसी कक्षा में राम का क्रम ऊपर से आठवां है, राम का क्रम ऊपर से आठवां है और नीचे से और नीचे से अट्ठाईसवां है, नीचे से अट्ठाईसवां है, तो ये बताना है कि उस कक्षा में कुल टोटल कितने विद्यार्थी हैं। बताइए दोस्तों, कमेंट करिए। नीरज, जयपाल, स्वराज, किशन, अनिल, विवेक, पंकज, ईशान, जगदीश, नीतीश, सबका मैं नाम ले लिया दोस्तों, सबका नाम ले लिया। बहुत अच्छे बच्चे हैं आप सब, आप सब ने जवाब दिया दोस्तों। हमने कहा कि आप हमारे साथ लगे रहिए दोस्तों, सारा चीज एकदम क्लियर हो जाएगा, हवा लगेगा दोस्तों। बताइए कितना टाइम लग रहा है इसमें, इसमें कितना टाइम लग रहा है? क्या इसमें इस तरह के प्रश्नों में टाइम लगेगा दोस्तों? मुश्किल से ज्यादा से ज्यादा छह से सात सेकंड में आपका प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। भाई देख रहे हैं आठ है अट्ठाईस है, दोनों जोड़ करके एक घटा दीजिए तो आठ आठ सोलह, भाई क्या हो जाएगा बताइए? अट्ठाईस प्लस आठ माइनस वन यानी कि आठ में से एक गए सात, आठ सात पंद्रह यानी कि पैंतीस आ जाएगा दोस्तों आंसर। यानी कक्षा में कुल टोटल कितने लोग होंगे? तो कक्षा में कुल टोटल पैंतीस लोग होंगे। उसी तरह देखिए अगला देखिए, अगर मैं कह दूं दोस्तों नौवां प्रश्न देखिए, पांचवां प्रश्न देखिए दोस्तों, कह रहा है यदि मैं पंक्ति के दोनों किनारे से पचासवां हूं, दोनों किनारे से पचासवां मतलब लेफ्ट से भी पचासवें नंबर पर और राइट से भी पचासवें नंबर पर, तो पंक्ति में कुल टोटल कितने लोग हैं? तो पंक्ति में कुल टोटल कितने लोग हैं बताइए दोस्तों, बताइए दोस्तों, बता देंगे तो जीत, दिल जीत लेंगे हमारा। नीतीश, महेंद्र, संदीप, बताइए सभी लोग बताइए। न्यू राहुल, बाप रे बाप आपका नाम तो बड़ा अजीब है, आप अपना ओरिजिनल नाम लिखिए, क्या नाम है? राहुल दुबे, मुशीर, अमित, सभी का कमेंट मैं देख रहा हूं दोस्तों। तो बहुत अच्छा सही जवाब। मैंने क्या कहा दोस्तों, दोनों जोड़ दीजिए, पचास पचास कितना हो गया सौ, और इसमें से एक घटा दीजिए, यानी कितने लोग हैं दोस्तों? टोटल निन्यानवे लोग हैं पंक्ति में। टोटल कितने लोग हैं दोस्तों? निन्यानवे लोग हैं। वहीं अगर हम अगले प्रश्न की बात करें दोस्तों, तो अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि वृक्षों की एक पंक्ति में कुल वृक्षों के दोनों सिरे से पांचवा है। वृक्षों की एक पंक्ति में एक वृक्ष दोनों सिरों से पांचवा है। मतलब दोस्तों चाहे वृक्ष हो, चाहे आदमी हो, चाहे दो जो भी हो, वृक्ष है दोस्तों दोनों सिरे से पांचवा है, मतलब लेफ्ट से भी पांचवें नंबर पर और राइट से भी पांचवें नंबर पर। तो पंक्ति में कुल टोटल कितने वृक्ष हैं दोस्तों? पंक्ति में कुल टोटल कितने वृक्ष हैं तो बताइए कितने होंगे भाई? पांच प्लस पांच माइनस वन, यानी पांच पांच दस में से एक गए, कितना आ गया दोस्तों? नौ आ गया। किसी को कोई डाउट नहीं दोस्तों, अगर किसी को समझने में दिक्कत हो रही होगी कि कैसे हो रहा है तो आप एक बार कॉन्सेप्ट जरूर देख लीजिएगा। आप कॉन्सेप्ट नहीं देखे होंगे इसलिए आपको समस्या हो रही है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। तो एक बार जय हिंद लिखिए दोस्तों, अगर मजा आ रही हो, सारा प्रश्न समझ में आ रहा हो दोस्तों, तो एक बार जय हिंद लिखिए, भारत माता की जय दोस्तों। एक बार जय हिंद लिखिए दोस्तों, एक बार जय हिंद लिखिए सब लोग। शेखर कमेंट आपका देख रहा हूं मैं भी। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर, अगला देखते हैं सातवां क्वेश्चन नंबर सातवां। देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, लिखा है आपकी स्क्रीन पर लिखा है दोस्तों कि बच्चों की एक पंक्ति में श्रीनाथ बाएं से आठवां है, यदि दाईं ओर से चार स्थान खिसका दिया जाए और संध्या संध्या जो दाएं से सोलहवीं है बाएं से तीसरी हो जा, तीसरा हो जाता है, तो पंक्ति में कुल कितने बच्चे हैं? सुनिएगा दोस्तों, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, सुनिएगा प्रश्न क्या कह रहा है, देखिएगा दोस्तों। प्रश्न लिखा है दोस्तों, कह रहा है कि बच्चों की एक पंक्ति में श्रीनाथ बाएं से आठवां है। श्रीनाथ दोस्तों बाएं से आठवां है, कौन है दोस्तों? श्रीनाथ। यहां पर इस तरह कर लीजिए, यहीं पर श्रीनाथ है दोस्तों, और ये जो है बाएं से आठवां है। फिर आगे देखते हैं, यदि दाईं ओर चार स्थान खिसका दिया जाता है, दाईं ओर दोस्तों चार स्थान, एक दो तीन चार, अर्थात श्रीनाथ को अगर यहां कर दिया जाता है दोस्तों तो ये बाएं सिरे से आठवें नंबर पर था, चार स्थान खिसका दिया गया, कितने स्थान पे आ जाएगा? आठ चार बारह, यानी कि बारहवें स्थान पर आ जाएगा। आगे देखिए, तो वह संध्या जो दाएं से सोलहवीं है, तो वह संध्या अब संध्या देखिएगा दोस्तों, संध्या जो दाएं से सोलहवीं है, अर्थात संध्या यहां पर है, दाएं से सोलहवीं है। यहां पर कौन है दोस्तों? संध्या है, दाएं से सोलहवीं है, के बाएं तीसरा हो जाता है। इसके बाएं इसके बाएं तीसरे नंबर पर श्रीनाथ है दोस्तों। तो इसके बाएं पहला नंबर, इसके बाएं दूसरा नंबर और इसके बाएं तीसरा नंबर, और तीसरे नंबर पर कौन है दोस्तों? श्रीनाथ है। तो कह रहा है कि पंक्ति में कुल कितने लोग हैं बताइए दोस्तों, पंक्ति में कुल कितने लोग हैं बताइए। हमने सारा चीज बता दिया दोस्तों, अब आप बता देंगे तो मैं जान जाऊंगा कि हाँ आपको समझ में आ गया। अगर आप बता देंगे दोस्तों तो अब मैं जान जाऊंगा कि आपको समझ में आ गया दोस्तों। ये है, देख लीजिए, ये आपका कितना है, लेफ्ट से आठ नौ दस ग्यारह बारह, लेफ्ट से बारह। अब आप बता देंगे दोस्तों तो समझ में जाऊंगा मैं कि आप समझ गए दोस्तों। भाई कोई दिक्कत नहीं, टोटल हमको निकालना है, लेफ्ट प्लस राइट कर दीजिए और प्लस बीच में कर दीजिए। तो लेफ्ट से दोस्तों बारह लोग हैं, राइट से आपके सोलह लोग हैं और बीच में देख रहे हैं दोस्तों कितने लोग बैठे हैं, दो लोग बैठे हैं। मतलब दोस्तों क्या हो जाएगा, सोलह और दो अट्ठारह, दो बीस, दस तीस। इसका मतलब पंक्ति में दो, दोस्तों कितने लोग हैं, पंक्ति में तीस लोग हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत है भाई? क्या कह रहा था, बच्चों की एक पंक्ति में श्रीनाथ बाएं से आठवां है, श्रीनाथ बाएं से आठवां था, इसको चार स्थान और दाएं तरफ खिसका दिया गया, तो एक दो तीन चार, अर्थात अब बाएं से बारहवां हो गया। फिर कह रहा है संध्या जो दाएं सिरे से सोलहवें नंबर पर है, संध्या दाएं सिरे से सोलहवें नंबर पर है, इसके बाएं, तो संध्या का बायां यही होगा दोस्तों, इसके बाएं तीसरे नंबर पर श्रीनाथ है, तो इसके बाएं पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर यही है, तीसरे नंबर पर श्रीनाथ है। तो कह रहा है पंक्ति में कुल टोटल कितने लोग हैं दोस्तों, तो पंक्ति में कितने लोग हैं, सोलह ये हो गया, बारह ये हो गया, बीच में दो लोग हैं, तो सोलह प्लस बारह प्लस दो। कहीं कोई दिक्कत दोस्तों, कहीं कोई दिक्कत? परेशान मत होइएगा। देखिए ये नहीं कि सारा प्रश्न आसान दे दूं आपको और आप कहते हैं कि हाँ सर मजा आ गया, मजा आ गया, समझ में आ गया। कुछ प्रश्न ऐसे रहने चाहिए दोस्तों, कॉन्सेप्चुअल रहने चाहिए, जिसमें लगना चाहिए कि हाँ हम लोग पढ़ रहे हैं दोस्तों। <laughs> तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है सुनिएगा। किसी कतार में ए बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है, बी दाएं से सातवें स्थान पर है, इनके बीच में तीन व्यक्ति हैं और सी ए के ठीक बाईं ओर है, तो बताएं कि सी का दाएं कौन सा स्थान होगा, सी का दाएं से कौन सा स्थान होगा, बताइए दोस्तों। चलिए हम आपको देते हैं दस सेकंड का समय, बताइए क्या होगा इसमें, कमेंट करिए दोस्तों। अभी तक किसी ने कमेंट नहीं किया, बताइए कि इसमें क्या होगा, कमेंट करिए दोस्तों, बताइए कि इसमें क्या होगा सही जवाब।
नीतीश, नीरज, अनिल, विवेक, पंकज, ईशान, सभी लोग बताइए दोस्तों, जगदीश, नीतीश, बताइए आप लोग क्या होगा इसका। देखिए दोस्तों सुनिए, नहीं आ रहा है कोई बात नहीं, सुन लीजिए। एक कतार में ए बाएं से पंद्रहवें स्थान पर और बी दाएं से सातवें स्थान पर है। सुनिएगा, ए बाएं से पंद्रहवें स्थान पर और बी दाएं से बी दाएं से सातवें स्थान पर है। इनके बीच में तीन व्यक्ति हैं, इनके बीच में तीन व्यक्ति हैं, ठीक, इनके बीच में तीन व्यक्ति हैं और सी ए के ठीक बाईं ओर है, सी ए के ठीक बाईं ओर है, ए हमारा यहां है। कह रहा है इनके बीच में तीन लोग हैं और सी ए के ठीक बाईं ओर है, तो सी दोस्तों ए के ठीक बाईं ओर है, ए अगर यहां है तो ए का बायां क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा, याद रखिएगा, एक बार बता दे रहा हूं दोस्तों, सुन लीजिए। अगर बायां कहेगा तो आपको एंटी क्लॉकवाइज चलना है और अगर आपको दायां कहेगा तो आपको क्लॉकवाइज चलना है, बस यही याद रखिए बस। अगर दोस्तों दायां कहेगा तो क्लॉकवाइज चलना है, बायां कहेगा तो एंटी क्लॉकवाइज चलना है। तो कह रहा है ए के ठीक बाएं सी है, तो अर्थात दोस्तों सी आपका यहां है, सी आपका यहां है, तो इसका मतलब कह रहा है कि सी का स्थान दाएं से कैसरा है, तो दाएं से ये सातवें नंबर पर है दोस्तों, दाएं मतलब इधर से ये सातवें नंबर पर है, तो ये आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, तो क्या हो जाएगा इसका स्थान दोस्तों, इसका स्थान हो जाएगा बारहवां। किसी को कोई डाउट दोस्तों, किसी को कोई डाउट, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। भाई क्या कह रहा था कि एक पंक्ति में ए का स्थान बाएं से पंद्रह है और बी का स्थान दाएं से सातवां है। कह रहा है यदि पंक्ति के बीच, इनके दोनों के बीच में तीन लोग बैठे हैं, तीन लोग को बैठाल दिए। फिर आगे कह रहा था कि ए के ठीक बाएं, ए के ठीक बाएं सी बैठा है, तो ए के ठीक बाएं हमने सी को बैठा दिया। तो कह रहा था सी का दाएं से स्थान क्या होगा, दाएं से क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ये सात था, आठ, नौ, दस, ग्यारह, उसके बाद फिर ये बारह, यानी कि क्या हो जाएगा, बारहवां हो जाएगा। किसी कोई दिक्कत दोस्तों, किसी कोई दिक्कत, मजा आई कि नहीं, समझ में आया कि नहीं दोस्तों, बताइए समझ में आया कि नहीं। आगे देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि सुनिएगा दोस्तों, एक पंक्ति में, एक पंक्ति में बच्चों की किसी कतार में दीपा बाएं से नौवें स्थान पर है। क्या कह रहा है, बच्चों की किसी कतार में दीपा बाएं से नौवें स्थान पर है और विजय दाएं से तेरहवें स्थान पर है। दो लोग हैं, दीपा है बाएं से नौवें स्थान पर, लेफ्ट से नौवें स्थान पर दीपा है दोस्तों। फिर कह रहा है विजय जो है दाएं से तेरहवें स्थान पर है, दाएं से तेरहवें स्थान पर विजय है दोस्तों।
विजय दाएं से तेरहवें स्थान पर है। जब ये दोनों आपस में अपना अदल बदल कर लेते हैं, आपस में अदल बदल कर लेते हैं दोस्तों, अर्थात दीपा यहां चली जाती है और विजय यहां चला आता है। सुनिएगा दोस्तों, दोनों आपस में अदल बदल कर लेते हैं, मतलब दीपा दोस्तों यहां थी तो यहां चली गई, विजय यहां था तो यहां चला आया, अर्थात स्थान बदल लिया। अदल बदल कर लेते हैं तो दीपा बाएं से सत्रहवें स्थान पर आ जाती है। दीपा कहां थी दोस्तों? यहां थी, अब कहां पहुंच गई? यहां पहुंच गई। तो बाएं से सत्रहवें स्थान पर आ जाती है, मतलब कि ये नौ था दोस्तों, और नौ से कितने स्थान पर पहुंच गई? लेफ्ट से सत्रहवें स्थान पर पहुंच गई। कितने स्थान पर दोस्तों? लेफ्ट से सत्रहवें स्थान पर पहुंच गई। तो इसका मतलब नौ से कहां पहुंची दोस्तों? सत्रह पहुंची। तो नौ से सत्रह मतलब बीच में कितने लोग होंगे बताइए? सत्रह माइनस नौ करिए, सत्रह माइनस नौ करिए, क्या आएगा दोस्तों? नौ आठ सत्रह, अर्थात दोस्तों आठ लोगों को पार करके यहां पर पहुंच गई, आठ लोगों को पार करके यहां पर पहुंच गई। तो कह रहा है बताएं कि विजय दाएं से विजय किस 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 स्थान पर होगा। अब विजय कहां आ गया दोस्तों? विजय यहां आ गया। जब ये आठ लोग को पार करके गई तो ये भी तो दोस्तों आठ लोग को पार करके आएगा। भाई ये अगर यहां थी और यहां से यहां जाने में दोस्तों आठ लोगों के यहां से यहां जाने में अगर ये आठ लोगों को पार की दोस्तों, तो विजय अगर यहां से यहां आएगा तो ये भी तो आठ ही लोगों को पार करेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये तेरह नंबर पे था, तेरह नंबर पे था तो कैसरे नंबर पे आ जाएगा। तो तेरह में आठ जोड़ दीजिए दोस्तों, आठ तीन ग्यारह, यानी कि कैसरे नंबर पर आ जाएगा दोस्तों, दाएं से इक्कीसवें नंबर पर आ जाएगा। किसी कोई डाउट? भाई क्या देखा, यहां दीपा थी, यहां विजय था, दोनों अपना स्थान बदल लिए, विजय यहां चला आया, दीपा यहां चली गई। तो जब दीपा यहां गई तो कह रहा था कि दीपा बाएं से सत्रहवें स्थान पर आ जाती है, नौवें स्थान पर थी, सत्रहवें स्थान पर पहुंच गई। कितने लोगों को पार किया बताइए, कितने लोगों को पार किया? भाई आठ लोगों को पार किया। जब ये आठ लोग को पार करके गई है तो ये आएंगे तो ये भी तो आठ लोग को पार करके आएंगे, तो ये भी आठ लोग को पार करके आएंगे। तो तेरह पे थे, आठ लोग को पार किए तो आठ तीन ग्यारह इक्कीस हो गया। अगर अभी पूरा प्रश्न यही रहता दोस्तों और कह देता कि पंक्ति में टोटल कितने लोग हैं, पूरा प्रश्न यही रहता और कह देता पंक्ति में टोटल कितने लोग हैं। देखिए दोस्तों मैंने कहा लेफ्ट प्लस राइट जोड़ करके एक घटा दीजिए, तो क्या है नौ और इक्कीस, तो नौ प्लस इक्कीस माइनस एक दोस्तों तो हो जाएगा उनतीस। यानी कि टोटल कितने लोग हैं पंक्ति में, टोटल कितने लोग हैं दोस्तों, तो उनतीस लोग हैं। पंक्ति में टोटल कितने लोग हैं, तो उनतीस लोग हैं। किसी को कोई डाउट दोस्तों?
किसी को कोई डाउट हो तो बताइए, किसी को कहीं भी डाउट हो दोस्तों बताइए। मजा आई कि नहीं दोस्तों, मजा आई कि नहीं? सारी चीजें एकदम क्लियर हो जाएगी। हमने कहा कि मेरे साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए, लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए, सारी चीजें एकदम समझ में आएंगी। किसी का कोई डाउट हो दोस्तों तो आप व्हाट्सएप पर भेजिएगा, फेसबुक पर भेजिएगा, इंस्टाग्राम पर भेजिएगा और टेलीग्राम पर भेजिएगा, चाहे जहां भेजेंगे आप, आपके प्रश्न का जवाब दोस्तों जरूर मिलेगा। तो मैंने कहा दोस्तों कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और ये सीट जो है दोस्तों, देखिए ये सीट है ना पूरा, ये सीट मैं आपको दे दूंगा। इसमें देखिए दोस्तों कितने प्रश्न हैं, पचास प्रश्न हैं इस टाइप के, पचास प्रश्न हैं इस टाइप के दोस्तों। तो जब आप इसको लगा लेंगे, इसको पूरा पचास लगा लेंगे दोस्तों, तो पूरा इस पर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा इस नियम पर। आ, क्या है, आ, अच्छा अनिल कह रहे हैं तो सर इस नियम का एक और बता दीजिए। अच्छा बीच वाले बदलने वाले का एक और देख लीजिए दोस्तों, बदलने वाले का एक प्रश्न और देख लीजिए, बदलने वाले का एक प्रश्न और देख लीजिए दोस्तों, क्या है सुनिएगा। कह रहा है दोस्तों सुनिएगा, लिखा है छात्रों की एक कतार में रमेश बाएं से नौवें स्थान पर है और सुमन दाएं से छठवें स्थान पर है। रमेश बाएं से नौवें स्थान पर है, रमेश यहां है दोस्तों, बाएं से नौवें स्थान पर, यहां कौन है, रमेश है। और सुमन दाएं से छठवें स्थान पर है दोस्तों, यहां सुमन है, दाएं से छठवें स्थान पर है। कह रहा है जब रमेश तथा सुमन अपना स्थान बदल लेते हैं, अर्थात दोस्तों रमेश अब यहां आ जाता है और सुमन अब यहां आ जाती है। रमेश और सुमन अपना स्थान बदल लेते हैं तो रमेश बाएं से पंद्रहवां हो जाता है, रमेश बाएं से पंद्रहवां हो जाता है, अर्थात दोस्तों नौवें नंबर पर था, पंद्रहवें नंबर पर चला गया। कितने लोगों को पार किया, कितने लोगों को पार किया दोस्तों, छह लोगों को पार किया। तो कह रहा है कि हस्तांतरण के बाद सुमन का दाएं से स्थान क्या होगा, मतलब अब सुमन कहां पहुंच जाएगी। तो दोस्तों हमने कहा कि अगर ये छह लोग को पार करके गया, अगर ये छह लोग को पार करके गया तो ये भी तो छह लोग को पार करके ही आएंगी दोस्तों, कि कहीं और से चली आएंगी। भाई जिधर से ये गए हैं उधर से ये भी आ रही हैं, अगर ये छह लोग को पार करेंगे तो वो भी छह लोग को पार करेंगी। तो यहाँ पे आर छः था और छह लोग को पार कर ली दोस्तों, तो छः छः कितना हो गया, बारह, यानी कि दाएं से कैसरे स्थान पर आ गई दोस्तों, दाएं से बारहवें स्थान पर आ गई, दाएं से बारहवें स्थान पर आ गई। किसी को कोई डाउट दोस्तों, किसी को कोई डाउट, किसी को कोई डाउट हो तो बताइए, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बताइए कहीं समस्या है दोस्तों, मजा आई कि नहीं? आपको इसको दिया जाएगा सीट, प्रैक्टिस करिएगा, पूरा एकदम क्लियर हो जाएगा दोस्तों। अगला चैप्टर जो हम लोग देखेंगे, अगला चैप्टर जो हम लोग देखेंगे दोस्तों डायरेक्शन देखेंगे। अगला चैप्टर हम लोग जो देखेंगे दोस्तों डायरेक्शन देखेंगे। हमने कहा कि बहुत आसान है, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें समझ में आएगी, बस आप हमारे साथ बने रहिए। अपने परिवार the speed study का मतलब कि के सदस्य बन जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, कमेंट किया कीजिए, लाइक किया कीजिए। तो चलिए दोस्तों एक बार सभी लोग कमेंट में आइए, एक बार सभी लोग कमेंट में आइए दोस्तों और जय हिंद लिखिए। एक बार सभी लोग कमेंट में आइए, तब तक मैं बताता हूं कि आज सुबह से दोस्तों कितने लोग क्लास देखे, आज कितने लोग क्लास देखे मैं बताता हूं दोस्तों। एक बार सब लोग कमेंट में आइए और जय हिंद लिखिए। किशन, ईशान, पंकज, विवेक, जगदीश, नीतीश, नीरज, जयपाल, स्वराज, किशन, संदीप, कुमावत, न्यू राहुल, आशीष, मुशीर, अमित, नितेश, महेंद्र, सभी का नाम मैंने ले लिया दोस्तों। <laughs> सभी का नाम हमने ले लिया दोस्तों। मिलेंगे अगले वीडियो में कल सुबह सात बजे दोस्तों। और याद रखिएगा दो अक्टूबर को, दो अक्टूबर को आपकी जीएस की स्पेशल क्लास चलेगी दोस्तों, जीएस की स्पेशल क्लास चलेगी दो अक्टूबर को, आना मत भूलिएगा दोस्तों। दो अक्टूबर को दोस्तों जीएस की स्पेशल क्लास चलेगी और इसकी पीडीएफ उन्हीं को दी जाएगी दोस्तों जो क्लास लेंगे, तो इसलिए क्लास कंपलसरी है, क्लास जरूर देखिएगा। तो दो अक्टूबर को क्लास जरूर देखिएगा दोस्तों और मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में कल सुबह सात बजे। नमस्कार, जय हिंद।